तो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप लोग? आज इस वीडियो में हम लोग Class 12th के प्रोज के lesson The Heritage of India, इसके राइटर मिस्टर ए एल बॉशम हैं, उसे हम एक्सप्लेन कर रहे हैं। और मैं आपको ये बताना चाहता हूँ, ये बहुत ही इम्पोर्टेंट lesson है। पिछले लगभग 20-30 सालों से हर बार इसमें से एक्सप्लेनेशन या क्वेश्चंस ज़रूर आए हैं, तो पूरा एक्सप्लेनेशन इस lesson का तैयार ज़रूर करें, ये मेरी आपको एडवाइस है जो आपके लिए अच्छी ही होगी। आइए lesson को हम एक्सप्लेन करते हैं। Lesson का नाम है The Heritage of India, जिसका अर्थ होता है भारत की विरासत या उत्तराधिकार। विरासत या उत्तराधिकार का अर्थ उन चीज़ों से है जो हमारे पूर्वजों ने महान कार्य किए हैं या जो भी किया है, उनकी जो पहचान रही है। जैसे ही हम भारत की मिट्टी में पैदा होते हैं तो वो पहचान हमारे साथ खुद ब खुद जुड़ जाती है। आइए lesson जब हम एक्सप्लेन करेंगे तो इस पॉइंट को बेटर समझ पाएंगे। Ram Mohan Roy had sounded the theme with his passionate advocacy of social service. Ram Mohan Roy जो बहुत ही बड़े समाज सुधारक हुए हैं 19वीं शताब्दी में, उन्होंने बहुत ही जोरदार ढंग से एडवोकेसी माने वकालत की है या साउंडेड माने आवाज़ उठाई है सोशल रिफॉर्म के बारे में, समाज सुधार के बारे में। विवेकानंद रिपीटेड इट, विवेकानंद ने इस बात को दोहराया है with a more nationalistic timbre. उन्होंने इस समाज सेवा में राष्ट्र सेवा को जोड़ा। व्हेन जब ही माने उन्होंने डिक्लेयर माने घोषित किया that the highest form of service of the great mother was social service. जब हमारी जो भारत माँ है, हमारी जो भारत की मिट्टी है, भारत की भूमि है, जिसे हम भारत माता कहते हैं, उसकी सबसे बड़ी सेवा ही समाज सेवा होगी। अदर ग्रेट इंडियंस, अब हम दूसरे महान लोगों के बारे में बात करें जिनके चीफ या जिनके हेड थे महात्मा गांधी। उन्होंने डेवलप किया the theme of social service as a religious duty. उन्होंने इस विचार को इस तरह से परिभाषित किया कि समाज सेवा ही हमारा धार्मिक कर्तव्य है, या हम ऐसा कह सकते हैं उन्होंने समाज सेवा को ही अपना धर्म या हम सबके लिए धर्म बताया। And the development continues under Gandhiji's successors माने उत्तराधिकारी। और इसके बारे में विकास या इस विचार में विकास लगातार होता चला गया कि राष्ट्र सेवा या मातृ सेवा या राष्ट्र माता सेवा, भारत माता की सेवा या इस देश की सेवा ही सबसे बड़ी समाज सेवा है, या एक समाज सेवा ही सबसे बड़ी देश की सेवा है, और यही हम सबका धर्म है। ये पहला जो पैराग्राफ था बहुत इंपॉर्टेंट है और बहुत बार बोर्ड में एक्सप्लेनेशन के लिए आ चुका है। आइए lesson को आगे पढ़ेंगे।
Mahatma Gandhi was looked on by many both Indian and European as the epitome of Hindu tradition. जब हम महात्मा गांधी की ओर देखते हैं तो हम पाते हैं चाहे वो भारतीयों की सोच हो या यूरोपियन की, उन्होंने एक हिंदू ट्रेडिशन की एक मूर्ति माना गया है। But this is a false judgement. Writer के अकॉर्डिंग ये जो उनके बारे में लोगों का जो जजमेंट है वो थोड़ा गलत है। For he was much influenced by western ideas. A L Basham बताना चाह रहे हैं कि उनके अनुसार गांधी जी पश्चिमी विचारधारा से अधिक प्रभावित थे। Gandhi ji believed in the fundamentals of his ancient culture. Gandhi ji का पूरा विश्वास था हिज माने उनके, एंशियंट माने प्राचीन संस्कृति के बारे में और उसके फंडामेंट्स माने आधारभूत तथ्यों के बारे में या आधारभूत चीज़ों के बारे में। But his passionate love his underdog, लेकिन उनका जो अत्यधिक प्रेम दिखाया गया है जो हमने किताबों में पढ़ा है, अंडरडॉग का मतलब है शोषित समाज के प्रति, दलित समाज के प्रति, कमज़ोर वर्गों के प्रति या महिलाओं बच्चों के प्रति, and his antipathy to caste, और उनकी जो डिसलाइकिंग थी, उनकी नाराज़गी थी, नापसंदगी थी जाति प्रथा के बारे में, not unprecedented in ancient India. Writer ऐसा कह रहा है, ऐसा भारत में पहले कभी नहीं हुआ, क्योंकि ये अनप्रेसिडेंटेड माने हो गया अभूतपूर्व। And were और अनऑर्थोडॉक्स इन द एक्सट्रीम, और इस मामले में वो बहुत ही उदार थे। ऑर्थोडॉक्स का मतलब हो जाता है कट्टर, इसका ओपोजिट हो गया unorthodox. And owed more to European nineteen century liberalism than to anything Indian. Writer ये कह रहा है कि 19वीं शताब्दी में जो यूरोप में उदारवाद आया, वहीं से गांधी जी के मन में उसी भावना के साथ ही समाज के दबे कुचले लोगों के प्रति जो प्रेम की भावना थी, अहिंसा की भावना थी, ये प्रभाव वो पश्चिम से लाए हैं या उनमें पश्चिम से आया है, क्योंकि 19वीं शताब्दी में पश्चिम में यूरोप में उदारवाद आ चुका था और गांधी जी उसी से प्रभावित हैं, ऐसा राइटर का मानना है। His faith in non-violence, non-violence was, as we have seen, by no means typical of Hinduism. Writer का ऐसा मानना है कि उनका जो विश्वास अहिंसा में था, लेखक कह रहा है ये भारत की पहचान नहीं है हिंदुइज्म की। His predecessor in revolt the able Maratha Brahmin P G B G Tilak, Bal Gangadhar Tilak, उनके जो और लोग हैं, साथी हैं जो क्रांतिकारी थे, Gandhi ji impatient lieutenant Subhash Chandra Bose या सुभाष के बारे में बात करें, were far more unorthodox in this respect. इस भावना के प्रति या इस पॉइंट पर हम देखेंगे या इस संबंध में हम देखेंगे तो उनके साथ जो और लोग थे, चाहे वो बाल गंगाधर तिलक हों या सुभाष चंद्र बोस हों, वो कहीं कट्टर थे या शायद वो उदारवाद नहीं थे। इसलिए लेखक का ऐसा मानना है गांधी जी की भावना बाकी सारे हिंदुस्तानियों से थोड़ी अलग थी, सिर्फ इसलिए कि वो पश्चिमी विचारधारा से प्रभावित थे। For Gandhiji's pacifism we must look to the Sermon on the Mount and to Tolstoy. Gandhi ji की जो भावना है लेखक के अनुसार, या तो माउंट एवरेस्ट पर बैठकर जो ईसा मसीह ने उपदेश दिए हैं जिन्हें सरमन्स कहा गया है, उनसे प्रेरित हो सकते हैं, या शायद वो रशिया के मशहूर राइटर लियो टॉल्स्टॉय से प्रेरित होंगे। His campaigning of women's right is also the result of Western influence. Writer का ऐसा मानना है कि ऐसे ही औरतों के अधिकारों के प्रति उनके जो कैंपेन था, उनका जो प्रचार प्रसार था, वो भी एक तरह से पश्चिमी विचारधारा से प्रेरित है। अर्थात राइटर के अनुसार गांधी जी की ये भावनाएं, गांधी जी के विचार भारतीय ना होकर पश्चिमी विचारधारा से प्रेरित हैं। ठीक है।